Good morning everyone. बच्चों देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या इसको हम बोलते हैं Simple Present tense. क्या होता है जी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या Simple Present tense? हिंदी में आपने पढ़ा था जब ट्रांसलेशन पढ़ी इसकी तो उसमें पहचान पड़ी थी, वाक्यों के अंत में ता है, ती है, वह खेलता है, पढ़ता है, आता है, जाता है। लेकिन अभी हम Grammar के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, ट्रांसलेशन के हिसाब से नहीं। तो स्ट्रक्चर क्या होता है इसका? अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर देखिएगा। सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे वह क्रिकेट खेलता है, वे क्रिकेट खेलते हैं, तो दे प्ले क्रिकेट। यदि सब्जेक्ट आपका आई, वी, यू, दे या कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट है, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, तो क्या हो जाएगा? I play cricket. I subject हो गया, प्ले वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई और क्रिकेट क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। हम क्रिकेट खेलते हैं, वी प्ले क्रिकेट। तुम क्रिकेट खेलते हो तो सब्जेक्ट यू ले लेंगे, यू प्ले क्रिकेट। वे क्रिकेट खेलते हैं, दे प्ले क्रिकेट। मोहन और सोहन क्रिकेट खेलते हैं, कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट हो सकता है इन प्रोनाउन के अलावा भी। वे क्रिकेट खेलते हैं, दे प्ले क्रिकेट। तो ये स्ट्रक्चर लागू होगा सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, जब subject I, we, you, they या कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट होता है। यदि सब्जेक्ट आपका ही, सी, इट या कोई नाम दिया है मोहन, सोहन, हरी, या कोई भी सिंगुलर नाउन दे रखी है कुछ भी, तो उसमें तरीका क्या रहेगा? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे वह क्रिकेट खेलता है, ही प्लेज क्रिकेट। वह क्रिकेट खेलती है, शी प्लेज क्रिकेट। अब आगे सब्जेक्ट हो गया, कोई भी नाम है, जैसे मोहन क्रिकेट खेलता है, मोहन प्लेज क्रिकेट। अब इसके बाद में बच्चों नेगेटिव का स्ट्रक्चर क्या होता है? Subject plus do not, do not को एक साथ जोड़ करके हम बोलते हैं डोंट। डू नॉट को एक साथ में अटैच करेंगे तो क्या बोलेंगे? डोंट। तो subject plus don't plus verb की फर्स्ट फॉर्म। जैसे मैं क्रिकेट नहीं खेलता हूँ, आई डोंट प्ले क्रिकेट। इसके बाद ऑब्जेक्ट आ जाएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के बाद में। हम क्रिकेट नहीं खेलते हैं, वी डोंट प्ले क्रिकेट। तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो, यू डोंट प्ले क्रिकेट। वे क्रिकेट नहीं खेलते हैं, दे डोंट प्ले क्रिकेट।
या कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट है, मोहन सोहन क्रिकेट नहीं खेलते हैं, Mohan and Sohan do not या don't play cricket. Now we talk about interrogative. Interrogative sentence में क्या होता है? रूल वही होता है सेम, बस डू शुरू में आ जाता है। इंटरोगेटिव सेंटेंस कैसे होते थे जिसमें कोई सवाल पूछा जाता है। हिंदी जब हम निकालते हैं तो क्या से शुरू करते हैं? फर्स्ट टाइप वाले जो इंटरोगेटिव होते हैं, क्या मोहन क्रिकेट खेलता है, क्या हम क्रिकेट खेलते हैं। तो अगर सेंटेंस आप हिंदी में निकाल रहे हैं क्या से शुरू करके, तो उसका क्या तरीका होना है? हेल्पिंग वर्ब शुरू में आ जाएगी। तो अगर subject I, we, you, they या कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट दिया हुआ है तो शुरुआत में डू आएगा। और अगर कोई सिंगुलर दिया है जैसे कि ही, सी, इट या कोई नाम दे रखा है तो शुरुआत में सब्जेक्ट से पहले क्या आएगा? डज आएगा। तो इन सब केसेज में शुरुआत में डू आएगा और इस वाले केस में डज आएगा। इसके बाद में क्या करेंगे? सब्जेक्ट लिखेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे क्या मैं क्रिकेट खेलता हूँ, तो क्या सेंटेंस बनेगा? Do I play cricket. क्या हम क्रिकेट खेलते हैं? Do we play cricket. क्या तुम क्रिकेट खेलते हो? Do you play cricket. क्या मैं क्रिकेट खेलते हैं? Do they play cricket. अब देखिए सिंगुलर के केस पे डज आ जाएगा शुरू में। क्या वह क्रिकेट खेलता है? Does he play cricket. क्या वह क्रिकेट खेलती है? Does she play cricket. क्या मोहन क्रिकेट खेलता है? Does Mohan play cricket. और अगर इसमें नोट भी होता है तो सब्जेक्ट के बाद नोट आ जाता। तो इंटरोगेटिव नेगेटिव क्या होता है कि सब्जेक्ट के बाद नोट भी आ जाता है। सेम स्ट्रक्चर फॉलो किया जाएगा, बस सब्जेक्ट के बाद क्या लग जाना है? Not. Do plus subject plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म। क्या मैं क्रिकेट नहीं खेलता हूँ? Do I not play cricket. क्या हम क्रिकेट नहीं खेलते हैं? Do we not play cricket. क्या तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो? Do you not play cricket. क्या वे क्रिकेट नहीं खेलते हैं? Do they not play cricket. क्या मोहन और सोहन क्रिकेट नहीं खेलते हैं? Do Mohan and Sohan not play cricket. Singular हुआ तो डज आएगा बस शुरू में। Does he not play cricket. क्या वह क्रिकेट नहीं खेलता है? Does she not play cricket. क्या वह क्रिकेट नहीं खेलती है? Does Mohan not play cricket. क्या मोहन क्रिकेट नहीं खेलता है?
तो ये तो बच्चों हो गए रूल। इसके अलावा अगर सेकंड टाइप इंटेरोगेटिव होता है तो उसमें क्वेश्चन वर्ड, क्वेश्चन वर्ड अगर दिया है तो do does से पहले हम क्वेश्चन वर्ड का यूज़ कर लेते हैं। Where does we play cricket, हम क्रिकेट कहाँ खेलते हैं। Where do we play cricket, हम क्रिकेट कहाँ खेलते हैं, डू का यूज़ करेंगे वी के साथ। तो ये रूल देख लिया बच्चों हमने कि फर्स्ट फॉर्म वर्ब की यूज होनी है। अगर सब्जेक्ट कोई भी थर्ड पर्सन सिंगुलर है, ही, सी, तो रूट फॉर्म जो होती है, मेन फॉर्म जो होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसमें एस ई I S का प्रयोग करते हैं। जैसे Neha writes a letter, Neha एक पत्र लिखती है। The sun shines in the sky, सूरज आकाश में चमकता है। लेकिन यदि सब्जेक्ट आपका फर्स्ट पर्सन यानी आई है या वी है, या फिर सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है यू, या फिर प्लूरल है मोहन एंड सोहन ऐसे बोल दिया, या वे दे, तो हम केवल रूट फॉर्म को यूज़ करते हैं। रूट फॉर्म कौन सी होती है? वर्ब की first form. I listen music every day, मैं रोज़ाना म्यूजिक सुनता हूँ। तो इस बार हमने एस ई I S का प्रयोग नहीं किया क्योंकि ये फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है। They play cricket every day, मैं रोज़ाना क्रिकेट खेलते हैं। फिर नेगेटिव में हमने अभी क्या रूल पढ़ा है कि फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन हो आई we, second person का प्रोनाउन हो यू, या फिर थर्ड पर्सन के प्रोनाउन में जो प्लूरल है दे, या फिर नाउन है प्लूरल में मोहन और सोन, उन सब के साथ तो do not का प्रयोग करते हैं, बाकी अदर के साथ में डज not का। तो नेगेटिव के भी कुछ एग्जाम्पल गिवन है आपकी बुक में, इनको आप रीड कर लीजिएगा। I do not write a letter, मैं एक पत्र नहीं लिखता हूँ, मैं एक लेटर नहीं लिखता हूँ। We do not play cricket, हम क्रिकेट नहीं खेलते हैं। You do not learn a lesson, तुम एक पाठ याद नहीं करते हो। They do not make a noise, वे शोर नहीं मचाते हैं। He does not tell a lie, वह झूठ नहीं बोलता है। She does not cook food, वह भोजन नहीं पकाती है। Meera does not watch a movie, Meera एक मूवी नहीं देखती है। फिर इंटेरोगेटिव में हमने पढ़ा था कि ये डू या डज शुरू में आ जाता है, और सेंटेंस की हिंदी कैसे निकालेंगे। Do I eat Apple, क्या मैं सेब खाता हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है बच्चों, do we eat Apple, क्या हम सेब खाते हैं।
Do you eat apple, क्या तुम सेब खाते हो? Do they eat apple, क्या वे सेब खाते हैं? Does he eat apple, क्या वह सेब खाता है? Does she eat apple, क्या वह सेब खाती है? Does Meera eat apple, क्या मीरा सेब खाती है? तो जो भी सिंगुलर थे उससे पहले हमने क्या कर लिया, डज का यूज़ कर लिया, और जो प्लूरल थे उनसे पहले डू का। और हिंदी कैसे निकाली वाक्य की, क्या से शुरू करके। अब अगर नोट आ गया तो बस सब्जेक्ट के बाद नोट अटैच हो जाना है। देखिए नेगेटिव इंटेरोगेटिव में क्या होना है। नेगेटिव इंटेरोगेटिव में समझिए बच्चों, do I not eat apple, क्या मैं सेब नहीं खाता हूँ। Do we not eat apple, क्या हम सेब नहीं खाते हैं। Do you not eat apple, क्या तुम सेब नहीं खाते हो। Do they not eat apple, क्या वे सेब नहीं खाते हैं। Does he not eat apple, क्या वह सेब नहीं खाता है। Does she not eat apple, क्या वह सेब नहीं खाती है। Does Meera not eat apple, क्या मीरा सेब नहीं खाती है। अब कुछ स्पेशल यूज दिए हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की, इन कंडीशन में हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से ही आप ट्रांसलेशन करते हैं। तो Grammar के कुछ स्पेशल रूल दिए हैं बच्चों, कुछ यूज दिए हैं, इनको हम रीड करते हैं। ये बताया गया है कि कहाँ पर ये सिंपल प्रेजेंट या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस जिसको आप कहते हैं कहाँ पर यूज होता है। The present indefinite tense या फिर Simple Present tense आप इसको बोलते हैं, is used, इस्तेमाल होता है, प्रयोग होता है कहाँ पर। अगर कोई हैबिट की बात बताई गई है तो आप हैबिट वाले सेंटेंस को कैसे लिखेंगे, किस रूल से लिखेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट के। जैसे Ravi drinks tea every morning, Ravi हर सुबह चाय पीता है, तो रोज़ चाय पीना उसकी क्या है, हैबिट है, हैबिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो हम कौन से रूल अप्लाई करेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट के। सब्जेक्ट वर्ब सिंगुलर है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस आई एस का प्रयोग, object. We get up at six o'clock, हम छः बजे उठ जाते हैं, ये हैबिट है हमारी कि हम छः बजे उठ जाते हैं। We get up, हम उठ जाते हैं एट सिक्स ओ क्लॉक। इसके बाद में बच्चों अगर कोई यूनिवर्सल ट्रुथ है, सार्वभौमिक सत्य है कोई चीज़ जिसको नकारा नहीं जा सकता, एक नेचुरल ट्रूथ है, ये प्राकृतिक बात है। The sun rises in the east, सूरज पूरब में निकलता है, तो यूनिवर्सल ट्रूथ है ये, सूरज पूरब में निकलता है, इसको चेंज तो किया नहीं जा सकता।
या फिर फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, भाग्य बहादुरों का फेवर करता है, उन्हीं का साथ देता है। या फिर कोई जनरल सामान्य सी बात बताई है कि भाई ये सड़क यहाँ से वहाँ तक जाती है, कोई जनरल ट्रूथ है, तो उसको इंडिकेट करने के लिए भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं। This road leads to Delhi, ये सड़क दिल्ली जाती है, ये सड़क दिल्ली की तरफ लीड करती है। Our school faces the north, हमारे स्कूल का जो फेस है, फ्रंट है सामने का, वो किस तरफ है? द नॉर्थ, नॉर्थ दिशा में। यदि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस दिए हैं, ये होता है मार्क्स ऑफ एक्सक्लेमेशन, ये लगा हुआ है, तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस भी हम प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से ही ट्रांसलेट करते हैं, उसमें भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज की जाती है और मार्क्स ऑफ एक्सक्लेमेशन दिया होता है वहाँ पर। सेपरेट वीडियो में इसको डिस्कस किया जाएगा एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस को। Here comes the bus, बस यहाँ आती है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस आई एस का ही प्रयोग किया हमने। There Meera goes, Meera वहाँ जाती है, और ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, इसमें मार्क्स ऑफ एक्सक्लेमेशन से हम इसको पहचानते हैं, ये एक्सक्लेमेटरी मार्क होता है। अब आगे देखिए, टू इंडिकेट ए फैक्ट, एक तथ्य को दर्शाने के लिए, और समथिंग या कोई भी बात दर्शाने के लिए, विच इज़ ट्रू, जो हकीकत है, सच है, एट प्रेजेंट, वर्तमान के अंदर। Mister Sharma teaches us English, mister Sharma हमें अंग्रेजी पढ़ाते हैं। तो प्रेजेंट में ये काम एक, एक फैक्ट है, एक तथ्य है कि ये काम होता है प्रेजेंट में। शी स्पीक्स इंग्लिश, वो अंग्रेजी बोलती है, better than she writes it, better than बेहतर, अपेक्षा, अपेक्षाकृत बेहतर बोलती है, किससे? शी राइट्स इट, वह इसे लिखती है, तो वह लिखने की अपेक्षाकृत अधिक अच्छी अंग्रेजी बोलती है। तो ये क्या हो गया बच्चों, ये एक ट्रू बात बता रहे हैं प्रेजेंट में, ये हकीकत है। अब नेक्स्ट कंडीशन है हमारी, to indicate a future event which is part of plan और अरेंजमेंट। कोई भी फ्यूचर की घटना है लेकिन वो पहले से प्री प्लान्ड है, वो चीज़ पहले से प्लानिंग की गई है, उसकी पहले से उसकी व्यवस्था बनाई गई है। जैसे कि स्कूल जो है वो जुलाई में खुलेगा, तो ये पहले से तयशुदा बात है कि वो स्कूल जुलाई में खुलेगा। तो पहले से जो तयशुदा बात होती है, प्री प्लान्ड होती है, उसको हम कैसे लिखते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से लिखते हैं। द स्कूल रीओपन्स, विल का यूज़ नहीं करेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट Simple Present का रूल अप्लाई करेंगे। The school reopens, school खुलता है इन जुलाई, जुलाई में। We go to Delhi next Sunday, हम ये पहले से तय है कि भाई अगले संडे को हम क्या है दिल्ली जाएंगे, तो हिंदी तो गागे से बोल लेंगे, लेकिन ट्रांसलेट कैसे करेंगे उसको? प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से ही, क्योंकि ये प्री प्लान्ड है, पहले से तयशुदा बात है कि ये करेंगे फ्यूचर में हम। We go to Delhi next Sunday, अगले रविवार को हम दिल्ली जाएंगे। अगर कोई प्ले की बात लिखी हुई है, उसका वर्णन कर रहे हैं आप कोई किसी ड्रामे का, ड्रामेटिक नैरेटिव दिया हुआ है कुछ भी, कोई भी पहले से किसी राइटर के द्वारा लिखा गया ड्रामा है जिसका आप वर्णन कर रहे हैं, तो उस ड्रामे को भी आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे? प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से। जैसे देखिए जूलियस सीजर एक प्ले है जिसमें से सेंटेंस लिया, Antony enters with Caesar's body, Antony Caesar के ही बॉडी के साथ में उसने प्रवेश किया। तो है तो पास्ट की इवेंट ये, लेकिन पास्ट की इवेंट है, कोई भी ड्रामा है, जूलियस सीजर का लिखा गया ड्रामा है ये, विलियम शेक्सपियर का जूलियस सीजर उसका नाम हो गया ड्रामे का। इवेंट तो पास्ट की है, लेकिन ड्रामा होने की वजह से अगर ड्रामेटिक नैरेटिव हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं, उस ड्रामे का वर्णन कर रहे हैं, तो उसे प्रेजेंट इंडेफिनिट में किया जाता है। अब उसी में से आगे एक सेंटेंस और दिया, Antony delivers his historic speech and turns the mob against the conspirators. Antony एक हिस्टोरिक भाषण देता है, ऐतिहासिक भाषण देता है, एंड टर्न्स the mob, और हिंसात्मक भीड़ को, इस भीड़ को मोड़ देता है, the against खिलाफ, किसके खिलाफ? The conspirators, षड्यंत्रकारियों के, जिन्होंने षड्यंत्र किया था। तो एंटोनी एक ऐतिहासिक भाषण दिया उसने, एंटनी ने, और भीड़ को कैसे मोड़ दिया? षड्यंत्रकारियों के खिलाफ मोड़ दिया। तो इवेंट तो पास्ट की है, लेकिन रूल अप्लाई किसका होना है? Present indefinite tense, simple present वाला। सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस ई एस और ऑब्जेक्ट हो गया। फिर सेकंड सेंटेंस भी उसी तरीके से इसमें यूज हो रहा है। अब अगला पॉइंट देखिए बच्चों, अगली कंडीशन क्या है। अब रेडियो या टेलीविज़न पर जो हम कमेंट्री सुनते हैं तो उसको भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बोला जाता है, उसी में लिखा जाता है।
In radio television commentaries of sport events, public function etc, किसको यूज़ करना है? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को। जैसे देखिए बच्चों, Pathan runs up to the wicket, he bowls, he bowls. तो यहाँ पर हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट का रूल ही लगाया है कि वो अप टू the wicket जो रन कर रहा है पठान, तो हमने सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस लगा रखा है, और यहाँ भी सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस का यूज हो रहा है। तो ऐसे ही कमेंट्री में देखो, अगला सेंटेंस बोला Hussain drives the ball to the boundary line. Hussain ने ड्राइव कर दिया बॉल को बाउंड्री लाइन तक, तो सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या एस का प्रयोग किया गया है। अब अगला रूल देखिएगा, जब भी हम किसी लेखक की बात को कोट करते हैं कि इस लेखक ने ये कहा, वो सजीव है निर्जीव है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, वेदर लिविंग और डेड, तो उसकी कही गई बात को प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखेंगे। जैसे केट्स जो है ये राइटर हो गया, सेज कहता है a thing of beauty is a joy for ever. सुंदरता की जो चीज़ें होती है हमेशा हमेशा के लिए वो क्या होती है, एक आनंद होता है। The notice says beware of dogs, कुत्तों से सावधान रहिए। अब नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है जिसमें जो मेन क्लोज होती है वो फ्यूचर के अंदर होती है और सबऑर्डिनेट क्लोज जो होती है उसे हम कहाँ लिखते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखते हैं। इसमें एक घटना दूसरी घटना के ऊपर डिपेंड करती है, इनको कंडीशनल सेंटेंस बोला जाता है। और वहाँ पर मेन क्लोज को कैसे लिखेंगे, फ्यूचर में लिखेंगे। जैसे he will come, वह आएगा, इफ़ आई इनवाइट हिम, अगर मैं उसे इनवाइट करूँगा, तो मेन क्लोज हो गई वह आएगा, अगर मैं उसे इनवाइट करूँगा, मेन क्लोज हो गई वह यहाँ वह आएगा, तो ये फ्यूचर में लिखी जाएगी। अगर मैं उसे इनवाइट करूँगा तो हिंदी तो फ्यूचर में निकल रही है गागे की, लेकिन इस तरीके की कंडीशन में ये सबऑर्डिनेट क्लॉज को कैसे लिखते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल से लिखते हैं। सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट का यूज़ करते हैं, इफ़ आई इनवाइट हिम। अब नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, सेम रूल पर बेस्ड है ये भी। If he does not leave early he will miss the train. अगर वो सवेरा नहीं चलता है तो वह ट्रेन को मिस कर देगा। तो वो ट्रेन को मिस कर देगा, मेन क्लोज हो गई और सबऑर्डिनेट क्लोज जो है नेगेटिव में है प्रेजेंट इंडेफिनिट का रूल लगा करके। If he does not leave, अगर वो नहीं चलता अर्ली सवेरा, ये प्रेजेंट डेफिनेट में लग, तो he will miss the train, अगर वो जल्दी नहीं चलेगा तो वो ट्रेन को मिस कर देगा। तो जो टाइम को डिनोट कर रही है सवेरा चलना, ये सबॉर्डिनेट क्लोज होती है, इसको टाइम क्लोजेज भी बोलते हैं। तो इस तरीके से जो ये टाइम क्लोज होती है उसमें कुछ कंजक्शन होते हैं टाइम के, जैसे वैन है, वाइल है, until, till, after, as soon as या नो सूनर देन होता है। जैसे I shall wait, मैं इंतज़ार करूँगा, till you finish your work, जब तक तुम अपना काम समाप्त नहीं करोगे। तो तक के लिए यहाँ पर क्या है, टिल का प्रयोग है, ये टाइम क्लोज दे रखी है। तो ये फ्यूचर में बन गई बच्चों, और ये प्रेजेंट डेफिनेट के रूल से। When I go to Delhi, जब मैं बाजार जाऊंगा, तब, कोमे का मतलब तब, I shall meet your cousin, मैं तुम्हारे कजिन से मिलूंगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट रूल है, जो हम ईडियम्स पढ़ते हैं, जो मुहावरे होते हैं हमारे, उसका जो वो सेंटेंस लिखा होता है ना ईडियम का, वो भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा होता है। तो इडियम्स और phrases, slow and steady wins the race, ये एक ईडियम हो गया। जैसे कछुए और खरगोश की दौड़ होती है तो कह रहे हैं जी जो लगातार प्रयास करता है, धीरे चले भले ही, लेकिन कॉन्टिन्यूस बेस पे जो वर्क कर रहा है वही आखिर में रेस को जीतता है। स्लो एंड स्टडी, मंदा चलना लेकिन निरंतर, विंस the race, तो जो इस काम को करता है वही क्या करता है, रेस को विन करता है, जीतता है। तो देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस का प्रयोग किया गया है, प्रेजेंट इंडेफिनिट रूल लागू किया गया। Two and two make four, दो और दो चार बनाते हैं, यानी क्या मतलब है इसका कि बूंद बूंद करके गड्ढा भरता है या बूंद बूंद से समुद्र भरता है। अलग अलग तरीके से हम इस मुहावरे को हिंदी में बोलते हैं। अब बच्चों कुछ एडवर्ब हैं जहाँ इनका यूज होता है तो वो टेंस भी हमारा क्या, किस में लिखा जाता है, किस रूल से लिखा जाता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के। तो अक्सर होने वाली चीज़ जो है फ्रीक्वेंटली, बार बार होने वाली जो ये एडवर्ब होती है, जो दर्शाती है फ्रीक्वेंसी को, किसी चीज़ की बारंबारता को, जैसे जनरली है साधारणतः, या यूजुअली, रेगुलरली, ऑलवेज।
Often, sometimes, E T C. ये डिनोट करती है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को। He usually reads the newspaper at breakfast. तो इसमें यूजुअली आया है कि साधारणतः क्या है, वह अखबार को ब्रेकफास्ट में पढ़ता है जब ब्रेकफास्ट का टाइम होता है। तो रूल कौन से अप्लाई किए गए? प्रेजेंट इंडेफिनिट के। तो जहाँ पर भी ये एडवर्ब आएंगी, he sometimes goes to movie, वह कभी-कभी मूवी के लिए जाता है। तो इस तरीके से आपने कई रूल पढ़े।